नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 6 अप्रैल 2022 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं, एक एक करके सभी की बात जो है वो कर लेते हैं और लास्ट में कुछ CURRENT AFFAIRS की बात भी करेंगे। तो सबसे पहली अपडेट आपका उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है कल यानी कि 5 अप्रैल 2022 को, और इसमें बताया गया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो आयोजित आपकी परीक्षा थी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि पेट 2021 की जो परीक्षा है, उसके उपरांत मुख्य परीक्षा के लिए जो विज्ञापन संख्या है उसमें स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा जो है उसके अंतर्गत अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन जो है वो आमंत्रित किए गए थे, पहले आमंत्रित किए गए थे। तो उसी में ही समस्त जो अभ्यर्थी हैं उनको सूचित किया जाता है कि जो परीक्षा है उसकी तिथि 8/5/2022 यानी कि 8 मई 2022 रविवार को जो है परीक्षा आयोजित की जाएगी, उसी को लेकर यहाँ पर बताया गया है। इसमें यह भी बताया गया ऐसे समस्त अभ्यर्थी जिनके द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में धनात्मक यानी शून्य से अधिक नॉर्मलाइज्ड स्कोर प्राप्त किया गया, यानी कि कट ऑफ आप देख रहे हैं अगर यहाँ पर तो किसी भी प्रकार की कट ऑफ नहीं रखी गई है। कुल मिलाकर पेट कराने का कोई मतलब ही नहीं बना जब आपने यहाँ पर बच्चों को छाटा नहीं, क्योंकि बाद में अगर मेरिट बनाएंगे और फिर उसमें पेट के नंबर जोड़ेंगे तो जो बच्चे पेट के स्कोर कम लाए हैं कहीं ना कहीं वो आगे जा करके बाहर हो जाएंगे। तो ये सारी चीजें यहाँ पर थोड़ा सा गलत तरीके से हैं। बाकी आपका क्या कुछ कहना है कमेंट में बताइएगा। बाकी लास्ट में भी बताया गया है कि जो भी एडमिट कार्ड है वो अलग से सूचना आपको दी जाएगी। इसी के संदर्भ में न्यूज भी है, एएनएम भर्ती 8 मई को होगी मुख्य परीक्षा, जो हमने ऊपर नोटिफिकेशन देखा और इसमें भी लिखा है 8 मई को परीक्षा होगी। 9212 पदों की मुख्य परीक्षा के लिए 19,057 अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने बताया कि प्रवेश पत्र जारी करने और मुख्य परीक्षा के शुल्क के संबंध में वेबसाइट के माध्यम में से अलग से जानकारी दी जाएगी। अगली न्यूज है, लखनऊ विश्वविद्यालय ने सौंपा बीएड प्रवेश परीक्षा का डाटा। यहाँ पर लखनऊ विश्वविद्यालय ने मंगलवार को रुहेलखंड विश्वविद्यालय को पिछले साल कराई गई जो बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा है उसका डाटा सौंप दिया। अब रुहेलखंड विश्वविद्यालय की कोर टीम इस रिकॉर्ड का अध्ययन करेगी, उसके बाद अपनी जो योजना है वो बनाएगी। तो ये जो डाटा है वो विश्वविद्यालय ने इसलिए लिया है कि ताकि पिछली प्रवेश परीक्षा में जो रह गई जो खामियां हैं उनको जो है वो दुरुस्त किया जा सके। अगली न्यूज है, ASSISTANT PROFESSOR शारीरिक शिक्षा के 23 पदों पर चयन यूपीएचईएससी ने घोषित किया अंतिम चयन परिणाम, प्रयागराज से जो है वो न्यूज है। अगली न्यूज है, रुहेलखंड विश्वविद्यालय शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया 20 अप्रैल के बाद फिर से शुरू होगी। यहाँ पर चुनाव आचार संहिता के कारण रुहेलखंड विश्वविद्यालय में रुकी जो शिक्षक भर्ती है वो रुक गई थी, तो उसी को फिर से स्टार्ट हो किया जाएगा, उसी की बात की गई है। अगली न्यूज है, विश्वविद्यालय जल्द कराएगा एलएलबी की परीक्षा, बरेली से जो है वो न्यूज है। अगली न्यूज है, बलिया परीक्षा से पहले ही बिकने लगी थी कॉपियां, सोता रहा प्रशासन। यहाँ पर यूपी बोर्ड परीक्षा जो है उसको नकल विहीन करने के जो प्रशासनिक दावे फेल हो गए उसी की बात जो है वो की गई है। अगली न्यूज है आपकी, योग्यता के आधार पर पद की मांग करना उचित जो है वो नहीं है। मृतक आश्रित को नौकरी के मामले में हाईकोर्ट का जो है वो अहम फैसला है। प्रयागराज से जो है इसके संबंध में न्यूज है।
अगली न्यूज़ है प्राविधिक शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षा में 2228 अभ्यर्थी जो है वो सफल हुए हैं। प्रयागराज से जो है वो न्यूज़ है। अगली न्यूज़ है प्रवेश को आज से ऑनलाइन आवेदन। इलाहाबाद विश्वविद्यालय और संगठक जो कॉलेज है उसमें कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट से होगा दाखिला। एनटीए जो है इसकी परीक्षा कराएगी, उसी की बात यहाँ पर की गई है। अगली न्यूज़ है बीएससी नर्सिंग में अब नीट से जो है आपको प्रवेश मिलेगा, पहले ऐसा नहीं होता था, तो उसी की बात की गई है कि प्रदेश के तीन मेडिकल जो कॉलेज है उसमें 120 सीटों पर प्रवेश को मंजूरी। अगली न्यूज़ है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम जुलाई जो है उसमें संबंध संभव हो सकता है। ये एनटीए जो है उसकी वेबसाइट पर मिलेगा आवेदन पत्र और परीक्षा का पैटर्न भी यहाँ पर लिखा है कि तीन सेक्शन जो है वो होंगे। ए में आपका हिंदी, अंग्रेजी समेत तेरह भारतीय भाषाओं पर आधारित पेपर होगा। तो ये सभी छात्रों के लिए अनिवार्य होगा। और ये जो सेक्शन है इसमें पचास सवाल होंगे जिसमें से पैंतालीस मिनट में चालीस का जवाब देना होगा। जबकि जो सेक्शन बी होगा फर्स्ट का भी, वो विदेशी भाषा या फिर लिटरेचर की पढ़ाई करने वाले छात्रों के लिए ऑप्शनल होगा। ये उन छात्रों के लिए होगा जो कि बीए फ्रेंच आदि में स्नातक डिग्री की पढ़ाई जो है वो करना चाहते हैं। इसमें अलग-अलग और भी भाषाएं हैं जो यहाँ तक दे रखी हैं, इसमें छात्र अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकेंगे। और सेक्शन बी भी अनिवार्य पेपर होगा, ये भी यहाँ पर बताया गया है। अगली न्यूज़ है कि अब सरकारी स्कूल के बच्चे भी सीख सकेंगे जर्मन भाषा। नई दिल्ली से जो है वो न्यूज़ है। यहाँ पर दिल्ली सरकार ने जर्मन दूतावास के सहयोग से इंस्टीट्यूट की बात की गई है, गोएथे इंस्टीट्यूट, उसके साथ एमओयू जो है वो साइन किया है और उसकी बात यहाँ पर की है। अगली न्यूज़ है श्रीलंका के राष्ट्रपति, ये सब लास्ट के अब current affairs रिलेटेड है। श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने आपातकाल को जो है वो हटा दिया है। श्रीलंका में मैंने आपको बताया था आपातकाल जो है वो चल रहा है और वो भी आर्थिक स्तर पर जो है चल रहा है। बढ़ते संकट के बीच एक अप्रैल को आपातकाल लागू किया गया था, उसे बाद में जो है वो हटा लिया गया है। सेकंड लास्ट न्यूज है आपकी कि योगी जो है उन्होंने मंत्रियों से एक सप्ताह में व्यवहारिक कार्य योजना जो है वो मांगी है। सौ दिन की कार्य योजना का प्रस्तुतिकरण जो है वो हुआ है। ईज ऑफ लिविंग जो है उस पर विशेष ध्यान देने को कहा है और दस सेक्टर में जो है वो विभाग इसमें बांटे गए हैं, जिसमें शिक्षा की बात कहीं नहीं की गई है। कृषि, सामाजिक सुरक्षा, स्वास्थ्य, ग्राम्य विकास, नगरीय विकास, पर्यटन, राजस्व और इसी प्रकार से सभी सेक्टर की बात की गई है। अगली और इस वीडियो की लास्ट करंट अफेयर देखते हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य करते रहिएगा। कि जो फीफा वर्ल्ड कप है उसके चैंपियन को ट्रॉफी के साथ मिलेंगे 316 करोड़ रुपए। तो ये आपका कतर में फीफा विश्व कप जो है वो होगा और इसकी बात जो है यहाँ पर की गई है। और पिछली बार रसिया में हुआ था, रूस में हुआ था, तो वहां से अब ये धनराशि 30 करोड़ जो है वो ज्यादा है। बाकी और ज्यादा डिटेल में पढ़ना है तो यहाँ पर आप जो है वो पढ़ सकते हैं। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाला बटन ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।